हे फ्रेंड्स सरी लरू निकेवरू 2020 की कॉमेडी एक्षन तेलगू मूवी है जिसमें लीड रोल में है महेश बाबू रश्मिका प्रकाश राज और विजिया शान्ती मूवी एक बहुत ही important issue को interesting way में हमारे सामने लाई है जिसके बारे में शायद हमने इतना ध्यान नहीं दिया होगा तो बात कर लेते हैं मूवी और उसके positive negative points की स्टोरी है एक teacher भारती की जो हमेशा सच का साथ देती है अपनी बेटी की शादी तै होने पर वो आर्मी में गए अपने बेटे अजय को घर बुलाती है पर अजय को एक mission के दोरान काफी चोट लग जाती है इसलिए उसकी जग अजय कृष्णा और शिव प्रसात को अजय के घर भेजा जाता है उसकी family को ये news देने के लिए पर जब ये दोनों वहाँ पहुशते हैं तब भारती और उसकी पूरी family लापता रहती है और कोई भी उनके बारे में बात नहीं करता अब आखिर उनके साथ ऐसा क्या हुआ है और वो कहा है ये सब आपको movie में देखना होगा movie में fun और comedy का flavor लेकर आती है हमारी heroine समस्कूरूती और उसकी पागल family जो अजे से train में मिलती है और समस्कूरूती और उसकी शादी के पीछे पड़ जाती है movie में जब भी इनका scene आएगा आपके चहरे पे एक हसी आ जाएगी acting wise सभी ने काफी अच्छी performance दी है movie का music, bgm, songs भी काफी अच्छे है thankfully इस बार action भी देखने लायक है movie के कुछ scenes काफी अच्छे है जैसे एक scene जहां अजे को रोकने के लिए ये बच्चा आटो के पीछे भागता है और बहुत ही style में आटो रुपता है movie हमें army officers की life और struggle के बारे में बताती है movie देखने के बाद आप एक बार army officers को salute जरूर करेंगे अब बात कर लेते हैं negative points की movie में love plot को properly नहीं बताया गया है ऐसा लगा की ending complete करने के लिए hero heroine को बस मिला दिया गया story देखने में मज़द तब आता है जब hero के साथ साथ villain भी तमदार हो पर इसमें प्रकार श्राज जो की एक MLA है बड़ी ही आसानी से hero से हार जाते हैं movie की ending कुछ अलग थी पर उसे properly नहीं दिखाया गया well ऐसे छोटे मोटे loopholes movie में और भी है फिर भी आपको ये movie एक बार जरूर देखनी चाहिए तो मेरा final verdict इस movie के लिए है 6.5 out of 10 अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना पुलिएगा और साथ ही साथ आगे के सभी वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा